अपन हलो अबिमन कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आज हम आपको बताने वाले आपको पताने वाले हैं दिवाली मौदध ट्रेडिंग Narutorics esty क्योंकि आप सबने सुना होगा स्ट्रेडिंग strategy इंटरेडिंग strategy investment strategy बट इंडियन स्टॉक मार्केट में एक special trading भी होती है जो साल में सिर्फ एक बार होती है और सिर्फ एक बार ये सौदा हमारे investor भाई हो के लिए मुनाफे का होता है तो अब इस मुनाफे के सौदे को कैसे कर सकते हैं क्या है more a trading strategy किसने शुरू की इसको और मेरे 19 साल का ये secret क्य है सब बताने वाला हूं तो मैं मुकुल अगरवाल आपका आपकी के यूटीब चैनल में स्वागत करता हूं जो भी नए लोगों चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइक ओन हिट करें नोटिफिकेशन ओन करना बिल्कुल ना भूले गुड़ नियूज गुड़ नियूज यहां एक्विटी फ्यूचर अप्शन कहीं भी ट्रीट कर सकते हैं इंट्रडे स्विंग पोजिशनल कहीं भी ट्रेट कर सकते हैं वापर प्राइस एक्टन डिमांड सप्लाइड स्क्रीनर ट्रीटिंग जनेरल हैंड ओल्डिग लिवी बहुत कुछ आपको मिलेगा जो हम आ सालों पुरानी परंपरा है, जो सालों से चली आ रही है, आप इसको धंतेरस से डिलेट कर सकते हो, जैसे धंतेरस में हम लोग सगुन के लिए अपनी कैपसिटी के नुसार, चाहे बरतन हो, चाहे गोल्ड हो, चाहे सिल्वर हो, या डाइमंड हो, अपनी कैपसिटी के नुसार लाते हैं ना सगुन करते हैं घर में क्यों कि हम यह मानते हैं कि अगर धंतेरस के दिन हम कुछ लाते हैं अपने घर में तो वो हमें बरक्कत देगा राइट हमें हमारी घर में उन्नती लाएगा एक सुब वैसे ही स्टॉक मार्केट में यह जो दीपावली के दिन ऐसे तो मार् है हमारे लिए सगुन जिसमें हम सगुन करते हैं तो सबसे पहले जान लेते हैं कि भीया ये शुरू कब हुआ था तो 1957 में BSC पर मुरड ट्रेडिंग शुरू हुई थी दो प्रमुख वैपारिक समुदाय गुजराती और मारवारी लोगों से शुरू हुआ था NSC में 1992 से इसकी सुरूआत हुई तब से लेकर आज तक BSC और NSC दोनों दीपावली की साम को एक घंटी के लिए ट्रेडिंग करते हैं तो आपको पता चल गया है किसने सुरूआत की थी परंपरा कैसे चल रही है तो यहाँ पर जो मेरा 19 साल का experience है मैं आपके साथ वो share गरता समझने की कोसिस कीजिएगा अगर आप मार्केट में थोरे भी पुराने होगे तो आपको पता होगा मार्केट में tips चलती है more a trading strategy एक घंटे में आप कमाएंगे एक घंटे में दीपावली मनाएंगे बट लिटरली अगर देखा जाए तो उस दिन मार्केट में बहुत ही sideways movement ह होती है कुछ खास उठा पटक नहीं होती है और वहां पर जो लोग इस तरह की trading के पीछे जाते हैं mostly नुकसान करते हैं और फिर दीपावली जैसे खास प्रव के दिन उनका चेहरा उतर जाता है और दिमाग में वो जो पैसा loss होता है उसी के खयाल चलते है जबकि ये जो खरीदते हैं और अपने portfolio में खरीद कर छोर देते हैं जैसे हम धनतेरस के दिन खरीदते हैं और उसको बरकत के लिए छोर देते हैं वैसे ही मैं भी 19 सालों से moral trading के दिन कुछ खरीदता हूं और उसको बरकत के लिए छोर देता हूं मेरा ये मानना है क्योंकि ये एक सगुन का गलत तरीके से इसको trading strategy के नाम से convert कर दिया गया tips के नाम से convert कर दिया गया आप trade करेंगे दीपावली के दिन पैसे कमाएंगे जिसके चक्कर में कुछ कमाते हैं कुछ गवां देते हैं गवाने वालों की संख्या ज़्यादा होती है फिर वो परेशान होते हैं और तेवहार के दिन वो अच्छे से अपने परिवार के साथ तेवहार भी नहीं मना पाते हैं, ये एक big fact है, comment में बताईएगा आपके साथ कैसा हुआ, कैसा रहा, क्या कभी आप इस trap में फसे हैं, तो जो मैं personally follow करता हूँ कि दीपावली के दिन कुछ सेहर लिया, portfolio में डाल कर छोड़ दिया, अपनी capacity के हिसाफ से, बिल्कुल धन्तेरस की कहान, अपनी capacity के हिसाफ से, और फिर उसको एक सगुन माना, क्योंकि हम सारे trader भाईयों का सगुन का दिन, stock market का दिन होता है, और यही है मेरी more trading strategy, जहाँ पर हम इस तरीके से invest करते हैं, और दीपावली सुकुन के साथ, एक सगु तो साम में जो एक घंटे की more trading है, इसमें more trading के लिए साम 6 बजे से 15 मिनिट का pre-opening session होता है, और सवा 6 से trading सुरू होती है, सवा 7 बजे तर, जिसके बाद 7 पचिस तक market settle होता है, यह है timing जो मुझे आपके साथ share करनी थी, तो अगर आपको मेरी strategy, मेरा बात अच्छा लगा है, तो वीडियो को share कीजिए, जिसे सब लोग दिपावली के दिन, एक smile के साथ एक छोटी सी सुरुवात कर सके, thank you so much.